नमस्कार दोस्तों, मैं हूं navin kumar और आज की कहानी उत्तर प्रदेश की है। उत्तर प्रदेश का एक जिला है कौशाम्बी। इसी जिले में एक गांव है अंदावा, जो थाना कोखराज के अंतर्गत आता है। इसी गांव में भोलानाथ तिवारी अपने परिवार के साथ रहते थे। उनके परिवार में पत्नी पार्वती के अलावा दो बेटे जयप्रकाश, रामप्रकाश तथा दो बेटियां प्रीति व ज्योति थीं। भोलानाथ तिवारी किसान थे और खेतीबाड़ी से ही वह अपने परिवार का पालन पोषण करते थे। 1990 में गंभीर बीमारी के चलते भोलानाथ का निधन हो गया। पति की मौत के बाद चार बच्चों के पालन पोषण की जिम्मेदारी पार्वती पर आ गई। संकट के दिनों में पार्वती ने बच्चों को पाल पोस कर बड़ा किया। जयप्रकाश और राम प्रकाश का मन खेती किसानी में नहीं लगता था, तो दोनों भाइयों ने गांव छोड़ दिया और लखनऊ आ गए। यहां वे प्राइवेट नौकरी कर अपना खर्च चलाने लगे। भाई बहनों में प्रीति सबसे बड़ी थी। वह बचपन से ही चंचल स्वभाव की थी। पार्वती के घर मुन्ना तिवारी का आना जाना था। वह पड़ोसी गांव भदवा का रहने वाला था और दूर का रिश्तेदार था। मुन्ना तीन भाइयों में सबसे बड़ा था। मंझला भाई राहुल था, जबकि सबसे छोटा विवेक था। उसकी दो बहनें ज्योति व नीतू थीं। मुन्ना के पिता त्रिपुरारी कर्मकांडी ब्राह्मण थे। पार्वती के घर आते जाते मुन्ना की निगाह उसकी जवान बेटी प्रीति पर पड़ी। वह उसे अपने प्रेम जाल में फंसाने का प्रयत्न करने लगा। वह जब भी घर आता, प्रीति के लिए कोई न कोई गिफ्ट जरूर लाता। धीरे धीरे मुन्ना प्रीति से हंसी मजाक व शारीरिक छेड़छाड़ भी करने लगा। प्रीति वैसे भी चंचल स्वभाव की थी। मुन्ना की छेड़छाड़ से वह आनंदित होने लगी। दोनों के बीच प्यार बढ़ा तो एक रोज मुन्ना प्रीति को भगा ले गया। बदनामी से बचने के लिए पार्वती ने मुन्ना के घर वालों से संपर्क किया और बेटी को वापस करने की गुहार लगाई। मुन्ना शादीशुदा था। मुन्ना की पत्नी आरती को जब पता चला कि उसका पति एक कुंवारी लड़की को भगा ले गया है, तो उसने बखेड़ा शुरू कर दिया। उसने अपने स्तर पर अपनी पति का पता लगाया और पति पर दबाव बनाकर प्रीति को वापस लेकर आई और उसकी मां को सौंप दिया। प्रीति के भाग जाने से पार्वती की समाज में बदनामी हुई थी। अब उसके शादी की चिंता सताने लगी थी। प्रीति कहीं दोबारा कोई गलत कदम न उठा ले, इसलिए वह जल्द ही उसके हाथ पीले कर देना चाहती थी। इसी बीच प्रीति से संबंध बनाए रखने के लिए मुन्ना ने एक चाल चली। उसने पार्वती को राजी कर प्रीति का विवाह अपने भाई राहुल तिवारी से करा दिया। राहुल उस समय इलाहाबाद विश्वविद्यालय में काम करता था। शादी करने के बाद प्रीति राहुल के साथ रहने लगी। जमीनी विवाद के कारण राहुल की अपने भाइयों से जमीन मकान को लेकर अक्सर झगड़ा होता रहता था। इस कारण राहुल शादी के बाद अपनी ससुराल अंदावा में रहने लगा। ससुराल में रहते राहुल ने कुछ सालों में ही अपना सिक्का जमा लिया।
राहुल ने न केवल अपनी सास को मनाकर जमीन अपने नाम करवा ली, बल्कि कर्ज लेकर एक आलीशान मकान भी बनवा लिया। मायके में रहते प्रीति ने तीन बेटियों माही, पीहू व पाहू को जन्म दिया। राहुल अपनी बेटियों को बहुत प्यार करता था और उनकी हर जरूरत को पूरा करता था। अपने पत्नी बच्चों को भी अच्छे से रखता था। अपने परिवार की अच्छी देखभाल करने के लिए वह कर्ज लेने से भी परहेज नहीं करता था। कौशाम्बी का रहने वाला सुनार पुष्पराज लोगों को ब्याज पर पैसे उधार देता था। राहुल भी अपनी जरूरतों के लिए पुष्पराज से पैसा लेता था। आलीशान मकान बनवाने और अन्य खर्चों के लिए उसने पुष्पराज से लगभग 20 लाख रुपए उधार लिए थे। पुष्पराज अक्सर राहुल के पास अपने पैसे मांगने आता और जब राहुल पैसे नहीं दे पाता तो उसे धमकाता भी था। राहुल की एक और पहचान थी, वह रंगीन मिजाज भी था। उसकी यह आदतें और कर्ज का बढ़ता बोझ उसकी जिंदगी को और पेचीदा बना रहे थे। तीन बेटियों को जन्म देने के बाद प्रीति अब उसे फीकी लगने लगी थी। इसी दौरान राहुल के अपनी 25 वर्षीय कुंवारी साली ज्योति से अवैध संबंध हो गए। राहुल और ज्योति के अवैध संबंधों की खबर धीरे धीरे घर में फैलने लगी थी। एक दिन पार्वती ने जब अपनी बेटी ज्योति को राहुल की बाहों में झूलते देखा तो वह स्तब्ध रह गई। इस दृश्य ने उसे अंदर तक हिला दिया। पार्वती ने तुरंत ही राहुल और ज्योति को डांटा और स्थिति को संभालने के लिए अपनी बड़ी बेटी प्रीति को सतर्क किया। उसने प्रीति से कहा कि वह अपने पति पर नजर रखे। इस चेतावनी के बाद प्रीति ने राहुल पर निगाह रखना शुरू किया। एक रात उसने राहुल को अपनी छोटी बहन ज्योति के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया। इस घटना के बाद घर में जमकर हंगामा हुआ। प्रीति ने गुस्से में अपनी बहन ज्योति को खूब खरी खोटी सुनाई। उसने साफ साफ ज्योति को चेतावनी दी कि वह उसकी सौतन बनने की कोशिश न करे, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। हालांकि प्रीति की इस सख्त चेतावनी का कोई असर नहीं हुआ। राहुल और ज्योति के बीच संबंध वैसे ही चलते रहे और उन्हें जब भी मौका मिलता दोनों साथ वक्त बिताते। इस वजह से अब प्रीति और राहुल के बीच आए दिन झगड़े होने लगे थे। आखिरकार प्रीति ने तंग आकर अपनी मां पार्वती पर दबाव डाला और ज्योति की शादी प्रतापगढ़ के सूरज से करा दी। मगर समस्या यहीं खत्म नहीं हुई। राहुल किसी भी कीमत पर ज्योति को खोना नहीं चाहता था और उसने उसे ससुराल भेजने से मना कर दिया। ज्योति मायके में ही ज्यादा रहने लगी और राहुल का उस पर पूरा नियंत्रण था। ज्योति मायके में ही ज्यादा रहती थी। इसी बीच बीमारी के चलते ज्योति के पति सूरज की मौत हो गई, जिससे वह पूरी तरह मायके में रहने लगी। यह स्थिति राहुल के लिए मनचाही थी, क्योंकि वह किसी भी हालत में ज्योति को खोना नहीं चाहता था। सूरज की मृत्यु के बाद ज्योति के मायके लौटने से राहुल के और ज्योति के बीच के रिश्ते को खुला अवसर मिल गया और अब वह बिना किसी रुकावट के उसके साथ संबंध बनाए रख सकता था। यह घटना ने प्रीति के जीवन में और अधिक उथल पुथल पैदा कर दी, क्योंकि अब राहुल का ज्योति पर पूरा नियंत्रण था और प्रीति के वैवाहिक जीवन पर इसका गहरा असर पड़ रहा था। राहुल के साले जयप्रकाश व राम प्रकाश लखनऊ में नौकरी करते थे।
दोनों भाइयों को जब पता चला कि उसके बहनोई ने धोखाधड़ी कर जमीन का अपने नाम करा लिया है और बहन ज्योति को भी बहला फुसलाकर उससे संबंध बना लिए हैं तो उनका माथा ठनका। वे नौकरी छोड़कर गांव आ गए और खेती किसानी करने लगे। वह घर खेत की रखवाली करने लगे और बहन ज्योति पर भी नजर रखने लगे। इसी बीच जयप्रकाश की मंजू से तथा राम प्रकाश की ज्योति से शादी हो गई। जुलाई 2021 में राहुल और उसके साले जयप्रकाश और राम प्रकाश के बीच एक बड़ा झगड़ा हुआ। इस झगड़े में परिवार वालों ने दोनों भाइयों का साथ दिया। सब ने मिलकर राहुल को जल्द घर छोड़ने की चेतावनी दे दी। इस दबाव के चलते राहुल मजबूर होकर नवंबर 2021 में अपने ससुराल के घर छोड़ने के लिए मजबूर हुआ। वह प्रयागराज से लगभग 40 किलोमीटर दूर नवाबगंज थाना क्षेत्र के खागलपुर गांव में सुरेश शुक्ला के मकान में किराए पर रहने लगा। सुरेश शुक्ला बीएसएफ में सहायक कमांडेंट थे और वे प्रयागराज में रहते थे। राहुल ने अपने परिवार का खर्च चलाने के लिए पशुओं की खरीद और बिक्री का काम शुरू किया, लेकिन इस व्यापार से उसे इतना मुनाफा नहीं हो रहा था कि वह अपने परिवार का भरण पोषण ठीक से कर सके। कर्ज लेकर उसे गृहस्थी चलानी पड़ रही थी। राहुल के मकान में एक और किराएदार संदीप पाल भी रहता था। संदीप नौकरी की तलाश में था और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहा था। वह बहुत मिलनसार था और जल्द ही उसकी राहुल से अच्छी दोस्ती हो गई। दोनों में बातचीत होने लगी और संदीप ने राहुल की बेटियों को ट्यूशन पढ़ाना भी शुरू किया। राहुल की पत्नी प्रीति भी उसे अपने बच्चों जैसा सम्मान देती थी। राहुल का अपने पड़ोसी दद्दू सरोज के साथ भी अच्छा व्यवहार था। दोनों परिवारों के बच्चे एक दूसरे के घर खेलने आते थे। सरोज की मंझली बेटी सुमन और राहुल की मंझली बेटी पीहू के बीच गहरी दोस्ती थी। दोनों हमउम्र थीं। पीहू सुबह ही उसके घर खेलने पहुंच जाती थी। राहुल और प्रीति के बीच का रिश्ता सामान्य नहीं था। अक्सर उनके बीच झगड़े होते रहते थे और इसका मुख्य कारण था कर्जदारी और राहुल के अपनी बहन ज्योति के साथ अवैध रिश्ते। राहुल लगभग 20 लाख रुपए का कर्जदार था और जब भी कर्जदार उससे पैसे मांगने आता या जब वह ज्योति के साथ हंसकर बात भी करता तो उस दिन प्रीति से उसका झगड़ा हो जाता, जिससे घर का माहौल तनावपूर्ण हो गया। उसके पास ससुराल का आलीशान मकान था जो उसने कर्ज लेकर बनवाया था, लेकिन अब वह उसे खो चुका था। जिस जमीन का बैनामा उसने कराया था वह भी उसके साले ने उससे छीन ली थी। साली ज्योति, जो कभी उसके जीवन में खुशी और रस भरती थी, वह भी अब दूर हो गई थी। इस सब के कारण राहुल को लगने लगा कि अब उसके जीने का कोई मकसद नहीं रह गया है। काफी सोच विचार के बाद राहुल ने अपनी हताश जिंदगी का अंत करने के पहले अपने पूरे परिवार को मिटाने का निश्चय किया। 12 अप्रैल 2022 को राहुल ने अपनी मंझली बेटी नौ वर्षीय पीहू का जन्मदिन धूमधाम से मनाया। जन्मदिन पार्टी में शामिल होने राहुल का बड़ा भाई मुन्ना व भतीजा प्रिंस भी आया।
लेकिन उसने अपने खतरनाक इरादों की भनक किसी को नहीं लगने दी। जन्मदिन पार्टी में किराएदार संदीप पाल भी शामिल हुआ था, लेकिन दूसरे रोज वह किसी काम से प्रतापगढ़ चला गया था। 15 अप्रैल 2022 की रात 8 बजे राहुल ने पत्नी व बेटियों के साथ खाना खाया। उसके बाद प्रीति कमरे में पड़ी चारपाई पर लेट गई और माही पीहू और पाहू चौकी पर लेट गई। कुछ देर बाद वह सो गई। इधर राहुल की आंखों से नींद को सो दूर थी। उसके मन में चल रहे विचारों ने उसे बेचैन कर दिया। फिर चापड़ लेकर कमरे में पहुंच गया। कमरे में प्रीति व उसकी तीनों बेटियां गहरी नींद सो रही थीं। राहुल ने पहले प्रीति के गले पर चापड़ से प्रहार किया, जिससे उसका गला कट गया और उसकी मौत हो गई। उसके बाद राहुल ने बारी बारी से तीनों बेटियों को भी मौत के घाट उतार दिया। पत्नी व बेटी की हत्या करने के बाद उसने चापड़ घर के सामने प्याज के खेत में छिपा दिया। फिर कमरे में आकर सुसाइड नोट लिखा, जिसमें उसने साले सहित ग्यारह नाम लिखे और उन्हें हत्यारोपी बताया। इसके बाद उसने आंगन में लोहे के जाल में साड़ी बांधकर फंदा बनाया और झूल गया। 16 अप्रैल 2022 की सुबह साढ़े सात बजे पुलिस कंट्रोल रूम में खबर दी गई कि प्रयागराज के थाना नवाबगंज के गांव खागलपुर में सामूहिक नरसंहार हुआ है। इस खबर से पुलिस महकमे में अफरा तफरी मच गई और पुलिस अधिकारी घटनास्थल की ओर रवाना हो गए। राहुल के शव के पास से पुलिस को दो पन्नों का लिखा एक सुसाइड नोट भी मिला। पुलिस ने उसे सुरक्षित कर लिया। घटनास्थल पर मृतक राहुल तिवारी का पड़ोसी दद्दू सरोज मौजूद था। उसने बताया कि राहुल के परिवार से उसके अच्छे संबंध थे, रोजाना मिलना जुलना था। दोनों परिवारों के बच्चे एक साथ खेलते थे। सात बजे के करीब उसकी मंझली बेटी सुमन पीहू को बुलाने पहुंची तो मुख्य द्वार पर लगा चैनल खुला हुआ था। पीहू को कई बार आवाज लगाने पर भी जब कोई जवाब नहीं मिला तो वह भीतर जाने लगी। उसने कुछ ही कदम बढ़ाए थे कि आंगन में राहुल को फंदे पर लटके देखा। वह चीखते हुए बाहर की ओर भागी। सुमन के चीखने की आवाज सुनकर वह और परिवार के अन्य लोग पहुंचे तो सबसे पहले राहुल फांसी पर लटका दिखाई दिया। शोरगुल मचाने पर आसपास के अन्य लोग आ गए। उसके बाद भीतर गए तो कमरे का दृश्य देखकर सबके होश उड़ गए। फिर थाना नवाबगंज पुलिस को सूचना दी। उसके बाद पुलिस की आवाजाही शुरू हो गई। पुलिस ने मृतक राहुल के भाई मुन्ना द्वारा दर्ज कराई गई रिपोर्ट के आधार पर 11 नामजद लोगों को हत्या के आरोप में जेल भेज दिया। लेकिन विवेचना में यदि ये लोग निर्दोष पाए गए तो हत्या की धारा हट जाएगी। उसके बाद उन पर आत्महत्या के लिए प्रेरित करने की धारा 309 के तहत ही कोर्ट में मुकदमा चलेगा। पुलिस ने मृतक राहुल के भाई मुन्ना द्वारा दर्ज कराई गई रिपोर्ट के आधार पर 11 नामजद लोगों को हत्या के आरोप में जेल भेज दिया। आज की दूसरी कहानी है नवी मुंबई से। नवी मुंबई में एक इलाका है उरण।
10 जुलाई 2023 को पुलिस कंट्रोल रूम में एक फोन आने से हड़कंप मच गया। फोन करने वाले ने बताया कि पिरकोन सरदेगांव रोड पर एक महिला की लाश मिली है। सूचना मिलते ही पुलिस की एक टीम मौके पर पहुंची। पुलिस ने देखा कि महिला ने लाल रंग की साड़ी पहन रखी थी, लेकिन उसके पास कोई ज्वेलरी या पहचान का सामान नहीं था। उसकी लाश की स्थिति ने सबको हैरान कर दिया। सिर में दो गोलियों के निशान थे और गर्दन पर गहरे चाकू के वार के निशान। यह स्पष्ट था कि महिला की हत्या बहुत बेरहमी से की गई थी। जांच के दौरान पुलिस ने जब शव के पास की जगह को अच्छी तरह से देखा तो उन्हें कुछ दूरी पर एक चश्मे का कवर मिला। इस कवर ने उनकी पूरी जांच में एक महत्वपूर्ण मोड़ ला दिया। कवर पर डोंबिवली इलाके के एक ऑप्टिशियन का नाम और पता लिखा हुआ था, जो शायद इस हत्या के रहस्य को सुलझाने में मदद कर सकता था। बिना वक्त गवाए पुलिस ने तुरंत उस ऑप्टिशियन के पास जाने का निर्णय लिया। जब वे वहां पहुंचे और महिला का फोटो दिखाया तो ऑप्टिशियन ने पहचानने में कोई समय नहीं लगाया। उसने बताया कि महिला का नाम भारती अंबोकर है और वह डोंबिवली की निवासी थी। यह जानकारी पुलिस के लिए एक नई दिशा थी। अब उन्हें भारतीय के परिवार और दोस्तों से जानकारी जुटाकर इस जघन्य अपराध के पीछे का कारण जानने की कोशिश करनी थी। पुलिस ने अपनी जांच तेज कर दी, यह जानने के लिए कि आखिर भारतीय के साथ ऐसा क्रूरता क्यों हुई थी और उसकी हत्या के पीछे कौन जिम्मेदार था। पुलिस ने अब भारती अंबोकर के घर की ओर कदम बढ़ाया। यह एक साधारण सा अपार्टमेंट था जहां महिला अकेली रहती थी। जब पुलिस ने पड़ोसियों से पूछताछ शुरू की तो उन्हें कुछ अहम जानकारियां मिली। एक पड़ोसी ने बताया कि एक दिन पहले ही भारती अपनी शादीशुदा बेटी से मिलने के लिए अलीबाग के पॉइंट गई थी। यह जानकर पुलिस ने ध्यान दिया कि शायद इस सफर का इस हत्या से कोई संबंध हो सकता है। पड़ोसियों ने आगे बताया कि भारतीय ने उन्हें यह भी बताया था कि उसकी बेटी से मिलने के लिए उसे लेने उसका दामाद मयूरेश आ रहा है। यह जानकारी पुलिस के लिए एक नई दिशा थी। मयूरेश का नाम लेकर पड़ोसी ने यह भी कहा कि भारतीय काफी उत्साहित थी और अपनी बेटी से मिलने की बात करते हुए वह बहुत खुश नजर आ रही थी। इस बात को ध्यान में रखते हुए पुलिस ने तुरंत भारती की कॉल डिटेल्स चेक करने का निर्णय लिया। उनके द्वारा चलाई गई जांच में पता चला कि भारती के फोन की आखिरी कॉल मयूरेश के नाम पर की गई थी। यह जानकारी पुलिस के लिए और भी महत्वपूर्ण हो गई। पुलिस ने इस दिशा में अपनी जांच को और तेज करने का फैसला किया ताकि वे मयूरेश और भारतीय के बीच की सच्चाई को जान सकें। पुलिस का शक मयूरेश पर बढ़ता गया और उसकी तलाश तेजी से शुरू कर दी गई। जैसे ही जांच आगे बढ़ी, पुलिस ने मयूरेश और उसके तीन दोस्तों को गिरफ्तार कर लिया। उन्हें थाने लाया गया, जहां पूछताछ की प्रक्रिया शुरू हुई।
उसने बिना कोई हिचकिचाहट के अपना गुनाह कबूल कर लिया। पूछताछ के दौरान मयूरेश अपना गुनाह कबूल कर लेता है और बताता है कि उसने ही दोस्तों के साथ मिलकर अपनी सास भारती का कत्ल किया है। कत्ल की वजह पूछने पर वो बताता है कि उसकी सास बार बार अपनी बेटी यानी मयूरेश की पत्नी प्रीति से मिलने की जिद करती थी। मयूरेश बताता है वह अपनी सास से तंग आ चुका था। वो हर बार कहता कि प्रीति प्रेग्नेंट है, इसलिए घर से बाहर आना जाना बंद है, लेकिन फिर भी उसकी सास मिलने की जिद पर अड़ी रहती। बस इसी से तंग आकर उसने अपनी सास का कत्ल कर दिया। उसने अपने तीन दोस्तों के साथ मिलकर प्लान बनाया और बेटी से मिलाने के बहाने उरण इलाके में अपनी सास को गोली मार दी। मयूरेश ने अपनी सास भारती के कत्ल के लिए जो योजना बनाई थी, वह बेहद निर्दयता से भरी हुई थी। उसने यह सुनिश्चित किया कि सास के बचने की कोई गुंजाइश न रहे, इसलिए उसने उसके गर्दन पर चाकू से भी कई बार वार किए। कत्ल के बाद मयूरेश ने अपने दोस्तों की मदद से भारती की लाश को सड़क के किनारे फेंक दिया। उन्होंने पूरी कोशिश की कि लाश से किसी भी पहचान से जुड़ी चीजें हटा दी जाएं, ताकि पुलिस को किसी भी तरह का सुराग न मिले। इस भागदौड़ में मयूरेश का एक महत्वपूर्ण सबूत छूट गया, भारती के चश्मे का कवर। यह चश्मे का कवर पुलिस के लिए एक अहम कड़ी बन गया, जिसने मयूरेश की साजिश का पर्दाफाश किया। यहां तक कि तफ्तीश से लग रहा था कि केस सुलझ गया, लेकिन एक सवाल पुलिस को परेशान कर रहा था। यह सवाल था कि आखिर कोई दामाद अपनी सास से महज इसीलिए इतना तंग आ गया कि वो अपनी बेटी से मिलने की जिद करती थी। मयूरेश ने बस इतनी सी बात के लिए अपनी सास को बेरहमी से मार डाला। पुलिस ने जब यही सवाल मयूरेश से पूछा तो उसकी नजरें कुछ छिपाने लगीं। पुलिस का शक मयूरेश पर बढ़ता गया। उसके हाव भाव और प्रतिक्रिया से ऐसा लग रहा था कि इस मामले में कुछ और भी है जिसे वह छिपाने की कोशिश कर रहा है। पुलिस ने उसे लगातार पूछताछ की, यह जानने के लिए कि क्या मयूरेश के पास कोई और गहरा राज है। आखिरकार धीरे धीरे मयूरेश ने अपनी चुप्पी तोड़ी। जब उसने अपनी कहानी सुनाई तो पुलिस अधिकारियों के भी पैरों तले से जमीन खिसक गई। मयूरेश ने बताया कि उसने अपनी पत्नी प्रीति की हत्या 11 महीने पहले ही कर दी थी। उसकी सास भारती इस बात से बेखबर थी और वह अपनी बेटी से मिलना चाहती थी। मयूरेश ने खुलासा किया कि प्रीति की हत्या के बाद वह इस बात को छिपाने के लिए बेताब था। उसकी सास भारतीय यदि प्रीति से मिलती तो उसे यह पता चल सकता था कि उसकी बेटी गायब है। इसलिए अपने अंधेरे राज को छिपाने के लिए उसे अपनी सास की जान लेनी पड़ी। पुलिस के लिए यह नया खुलासा हैरान कर देने वाला था। ग्यारह महीने पहले मयूरेश ने अपनी पत्नी का कत्ल किया और इतने दिनों तक वो कानून की नजरों से बचा भी रहा। आगे की पूछताछ में मयूरेश ने बताया कि अगस्त 2022 में अपनी पत्नी प्रीति को अलीबाग के एक लॉज में ले जाकर उसने गला घोंटकर मारा था। इसके बाद एक खाई में फेंककर लाश को ठिकाने लगा दिया।
अब पुलिस के सामने एक नया सवाल खड़ा हो गया। मयूरेश ने अपनी पत्नी प्रीति का कत्ल क्यों किया? जब इस सवाल का सामना मयूरेश ने किया तो उसने अपनी कहानी सुनाई जो सभी के लिए चौंकाने वाली थी। मयूरेश ने बताया कि प्रीति उसकी दूसरी पत्नी थी। 2014 में एक पुराने हत्या के मामले में उसे अलीबाग कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। जेल जाने से पहले उसने अपनी पत्नी को 9 लाख रुपए दिए थे, लेकिन 2022 में हाईकोर्ट ने उसे बरी कर दिया और वह जेल से बाहर आ गया। जेल से निकलने के बाद मयूरेश ने प्रीति से अपने 9 लाख रुपए मांगने का फैसला किया, लेकिन प्रीति ने उन रुपए देने से इनकार कर दिया। मयूरेश ने बार बार उसे याद दिलाया कि वह उस पैसे का हकदार है, लेकिन प्रीति ने फिर भी उसे पैसे नहीं दिए। जब मयूरेश को लगा कि वह प्रीति को मनाने में असफल हो गया है, तो उसने एक लॉज में मिलने के बहाने उसे बुलाया और वहां उसका कत्ल कर दिया। यह खुलासा सुनकर पुलिस ने तुरंत मयूरेश के खिलाफ हत्या का एक और मामला दर्ज किया। हालांकि मयूरेश के बयान के बावजूद प्रीति की लाश का कोई सुराग नहीं मिला, जो इस मामले को और जटिल बना रहा था। पुलिस को यह जानने की जरूरत थी कि प्रीति का शव कहां छिपाया गया था और यह सुनिश्चित करना था कि मयूरेश और उसके दोस्तों के खिलाफ ठोस सबूत इकट्ठा किया जाए। इस नए खुलासे ने न केवल मयूरेश की क्रूरता को उजागर किया, बल्कि एक ऐसे व्यक्ति की मानसिकता को भी दर्शाया जो पैसे के लिए अपने करीबी रिश्तों को खत्म करने में जरा भी संकोच नहीं करता। पुलिस ने इस मामले को सुलझाने के लिए पूरी ताकत लगा दी ताकि न्याय सुनिश्चित किया जा सके और प्रीति के परिवार को सच्चाई का पता चल सके। दो कहानियों से हमें यह सीख मिलती है कि गलत रास्ते पर चलने से इंसान अपने और अपने परिवार के जीवन को बर्बाद कर सकता है। पहली सीख यह है कि पारिवारिक रिश्तों में विश्वास और पारदर्शिता होनी चाहिए। यदि आप धोखा देते हैं या अपने नजदीकी रिश्तों में बेईमानी करते हैं, तो इसका परिणाम आपके पूरे परिवार पर बुरा पड़ सकता है, जैसा कि राहुल के अवैध संबंधों और कर्ज की वजह से हुआ। दूसरी सीख यह है कि कठिनाइयों और हताशा में गलत निर्णय लेने से बचना चाहिए। समस्याओं का समाधान हिंसा या आत्महत्या जैसे रास्तों से नहीं होता। जीवन में चाहे कितनी भी मुश्किलें क्यों ना आए, सही तरीके से सोचकर धैर्य से काम लेना ही बेहतर होता है। हमारी इस क्राइम कहानी का मकसद किसी का दिल दुखाना नहीं है। हम ये कहानी केवल मनोरंजन के लिए नहीं, बल्कि समाज को एक महत्वपूर्ण संदेश देने के लिए लिख रहे हैं। इसमें दिखाए गए घटनाक्रम यह समझाते हैं कि किस तरह गलत फैसले और बुरे कामों से एक इंसान और उसके परिवार का जीवन तबाह हो सकता है। हमारा उद्देश्य है कि लोग इन कहानियों से सीख लें और ऐसे रास्तों पर चलने से बचें, अपनों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। यह कहानी एक चेतावनी है ताकि हम सब मिलकर अपने समाज को बेहतर बना सकें। इसी तरह की सच्ची घटनाओं और सीखों के साथ मैं फिर लौटूंगा। तब तक के लिए सुरक्षित रहे, सतर्क रहे और ध्यान रखें कि किसी भी संदिग्ध स्थिति में सही कदम उठाना कितना जरूरी है।